शारुक सल्मान की दोस्ती में आया नया त्विस्ट सल्मान खान को हिट एंड रन केस में 5 साल की सजा सुनाई गई है सल्मान खान को पहले से ही 6 मई के दिन सजा सुनाने के लिए तारीख मुकरर कर दी गई थी जिससे कि सल्मान खान के घर 5 मई की रात गहमा गहमी का महौल था इस दोरान 5 मई की रात उनके कई दोस्त सल्मान से मिलने पहुँचे लेकिन शारुक खान ने गेलेक्सी अपार्टमेंट पहुचकर सभी को चौका दिया शारुख खान और सल्मान खान के बीच हमेशा से ही विवात की खबरें सुनने को मिलती रही हैं लेकिन जब शारुख दबंग अभिनेता की मुसीबत के समय में बिलने पहुँचे तो सभी लोग ठागे से रह गए सल्मान को जब मुसीबत में शारुख ने देखा तो उनसे देखा नहीं गया और वे उन्हें धाडस बनाने के लिए उनके घर पहुँच गए इसके बाद ही दोनों की दोस्ती में एक बार फिर से ट्विस्ट आ गया है कही न कहीं इन बातों को भी तूल मिल रहा है कि क्या सल्मान और शारुख के बीच के फासले खत्म हो गए है गौर्ट लब है कि कैटरीना के जन्म दिन पर हुए जगड़े के बाद दोनों ने पांच साल तक बात नहीं की थी कुछ महीनों पूर भी दोनों ने बातचीत करना शुरू किया था शारुख के अलावा डेविड धमन और साजिद नाडिया वाला भी सल्मान से मिलने उनके घर पहुंचे